हमारे इस खास सेगमेंट एक्सप्लेनर में आपका बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिवानी पांडे। एक्सप्लेनर में आज हम बात करेंगे Afghanistan की। Afghanistan का जिक्र आज इसलिए ज़रूरी है क्योंकि Afghanistan और भारत की एक उच्च स्तरीय बैठक हुई है और ये बैठक कहा जा रहा है इस लेवल की पहली बार हुई है और ये इस लिहाज से भी ज़रूरी है क्योंकि हाल ही में तालिबान ओवरटेक कर लेता है Afghanistan को, उससे पहले अमेरिका वहाँ पर किसी तरीके से शासन चला रहा होता है, लेकिन जब तालिबान आए उसके बाद से कुछ ऐसा लगा पाकिस्तान को कि पाकिस्तान और तालिबान मिलकर कहीं ना कहीं भारत की नाक में दम कर सकते हैं। लेकिन फिलहाल ऐसे हालात बिल्कुल भी बनते हुए नहीं दिख रहे हैं क्योंकि तालिबान और पाकिस्तान का आपस में तालमेल भी ठीक नहीं बैठ रहा और भारत लगातार अपनी निगाहें बनाया हुआ है तालिबान पर ताकि Afghanistan की जो धरती है उसका इस्तेमाल किसी भी तरीके से भारत के खिलाफ साजिश रचने में ना हो पाए। इसीलिए बार-बार कई सारी बैठकें, कई दौर की बैठकें अब तक Afghanistan और भारत के बीच में हो चुकी हैं, यानी तालिबान और भारत के बीच में अब तक हो चुकी हैं, लेकिन इस लेवल की बैठक पहली बार हो रही है। और ये विदेश मंत्रालय के संयुक्त सचिव जेपी सिंह हैं जिनके नेतृत्व में ये पूरी बैठक हुई है और ऐसे में भारत का जो एक प्रतिनिधिमंडल है वो जाता है Afghanistan और तालिबान के विदेश मंत्री अमीर मुत्ताकी के साथ ये पूरी बातचीत होती है। राजनीतिक मुद्दों पर बातचीत हुई है, किस तरीके से जो आपसी सहयोग है उसको बढ़ाया जाए, क्षेत्रीय विकास कैसे हो, इन तमाम मुद्दों पर बात हुई है। साथ-साथ मानवीय सहायता को लेकर भी बात हुई है। ये एक तरीके से आश्वासन भी है तालिबान और भारत एक दूसरे को जो दे रहे हैं, एक भरोसा दे रहे हैं कि हम दोनों फिलहाल साथ मिलकर ही काम करेंगे। और भारत, जैसा कि मैंने भी पहले जिक्र किया कि बार-बार ये मीटिंग्स इसीलिए हो रही हैं कि भारत को ये आश्वस्त होना है इस तरीके से कि Afghanistan की जो धरती है उसका तालिबान किसी भी तरीके से इस्तेमाल भारत के खिलाफ ना कर पाए। लेकिन ये जो बैठक हुई है उसके बाद कई मुद्दों पर इसमें चर्चा तो होती है, लेकिन सबसे ज्यादा परेशानी इस वक्त पाकिस्तान को इससे हुई है क्योंकि पाकिस्तान कभी भी नहीं चाहता कि तालिबान और भारत के जो संबंध हैं वो आगे बढ़ें। किसी भी तरीके से तालिबान यही चाहता था कि उसका जो तालमेल है वो Afghanistan के साथ, यानी जो तालिबान है उसके साथ अच्छे से बैठे, लेकिन फिलहाल मौजूदा वक्त में दोनों का तालमेल ठीक ढंग से नहीं बैठ पा रहा है। और इसी बात का अब उसको अफसोस भी एक तरीके से है कि अगर भारत और तालिबान पास में आए तो वो किसी भी तरीके से पाकिस्तान की जो राह है उस पर अड़चन डाल सकते हैं। इस पर आपका क्या कहना है, आप कमेंट सेक्शन के जरिए हमें जरूर बताइए।